सभी साथियों को नमस्कार। इससे पहले haryana gk की चार वीडियो चैनल पर डली हुई हैं, उससे नेक्स्ट वीडियो फिफ्थ हम लेकर के आए हैं। आर्थिक परिदृश्य, कृषि, पशुपालन एवं सिंचाई पे हम बात करने वाले हैं। इससे पहले जो चार चैप्टर डाले हैं उनमें भी हमने बिल्कुल चैप्टर वाइज ही क्वेश्चंस डाले हुए हैं। वो वीडियो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा वीडियो को और लाइक comment करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैप्टर हम करेंगे कृषि, पशुपालन एवं सिंचाई। फर्स्ट क्वेश्चन है इसके अंदर, हरियाणा राज्य को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो वो किया गया है हरियाणा राज्य को दो कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित। हरियाणा में निम्न में से किस खाद्यान्न की खेती की जाती है? देखो, हरियाणा में चावल की भी होती है, गेहूं की भी होती है और चने की भी होती है, तो ये सभी आंसर हो जाएगा। पश्चिमी यमुना नहर द्वारा हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले में सिंचाई की जाती है? देखो, करनाल से भी जाती है ये, सोनीपत से भी और जो है रोहतक से भी, तो ये इन सब जिलों में सिंचाई से की जाती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी हरियाणा की प्रमुख फसल नहीं है? देखो, इस तरीके के क्वेश्चंस कई बार HSSC पूछता है कि नहीं है, तो नहीं वाला ऑप्शन को बड़े ध्यान से आपने पढ़ना है। तो गेहूं यहाँ होता है, चावल भी होता है, मक्का भी होता है, बट चाय नहीं होती है। गेहूं उत्पादन की दृष्टि से हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान है? तो हरियाणा का जो है भारत में है तीसरा स्थान। हरियाणा का कौन सा जिला बासमती चावल के लिए उत्पादन में विश्व में प्रसिद्ध होने के कारण चावल का कटोरा कहलाता है? चावल का कटोरा कहें या हम धान का कटोरा कहें, वो आपको याद रखना है, हम बोलते हैं करनाल को। राज्य के किस जिले में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है? सर्वाधिक उत्पादन अगर बात आती है तो सिरसा की साइड में जो सिरसा होती है जिला आपका, उसमें सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। हरियाणा में चावल की खेती मुख्यतः किन जिलों में होती है? तो चावल की खेती लगभग जो है सभी जिलों में होती है, करनाल में भी, कुरुक्षेत्र में भी और कैथल में भी, तो सभी जिलों में होती है।
राज्य के किस जिले में बाजरा का उत्पादन होता है? तो बाजरे का उत्पादन जो होता है राज्य के हिसार जिले में होता है। तो ये हो जाएगा आपके जो है बाजरे के उत्पादन के बारे में। गन्ना उत्पादन में हरियाणा का कौन सा जिला अग्रणी है? गन्ना उत्पादन में हरियाणा का यमुनानगर जिला आगे है सबसे। राज्य का कौन सा जिला कपास उत्पादन में अग्रणी है? तो कपास में कौन सा जिला है? ये सिरसा। सिरसा एक और भी आया था गेहूं में, ये आप ध्यान रखिएगा। भाखड़ा नहर हरियाणा में कहाँ से प्रवेश करती है? तो भाखड़ा नहर हरियाणा के अंदर जो प्रवेश करती है वो करती है टोहाना से। आपको ये बताना है कि टोहाना किस जिले में आता है। राज्य के किन जिलों को संयुक्त रूप से धान का कटोरा कहा जाता है? देखो संयुक्त रूप की अगर बात आती है तो अगर इंडिविजुअल में आती है तो आपको करनाल हमने पढ़ लिया है, अगर संयुक्त में आती है तो हम ये आंसर देंगे कैथल, कुरुक्षेत्र, करनाल, जींद, इनको हम धान का कटोरा कहेंगे। चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय कहाँ अवस्थित है? चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय है हिसार के अंदर। राज्य में सर्वाधिक उत्पादन निम्न में से किसका है? तो राज्य में सर्वाधिक उत्पादन जो है वो गन्ने का इनमें से सब में से ज़्यादा है। राज्य के खाद्यान्नों में से सर्वाधिक उत्पादकता किसकी है? तो खाद्यान्नों में से अगर उत्पादकता कहें तो वो गेहूं की है। नेक्स्ट है, हरियाणा में सर्वाधिक क्षेत्र में किस फल की खेती की जाती है? फल की अगर बात आती है तो हम आम की बात करेंगे। राज्य के किस जिले में आंवले का उत्पादन होता है? आंवले का उत्पादन हमारे सिरसा में ही होता है। सिरसा में दो तीन चीज़ें आ चुकी हैं आपकी, याद रखिएगा। राज्य के अम्बाला जिले में किस सब्जी की खेती की जाती है? अम्बाला जिले में सब्जी की खेती की जाती है तो आलू की। हरियाणा में किस सब्जी का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो हरियाणा की अगर बात करें कंप्लीट तो उसके अंदर भी आलू। हल्दी का राज्य के किस जिले में उत्पादन होता है? हल्दी, हल्दी की अगर बात करते हैं वो सबसे ज़्यादा वो भी क्या होगी? अम्बाला में। राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में किस मसाले की खेती की जाती है? अगर मसाले की बात आती है तो तब उस केस के अंदर हम हल्दी को ही लेंगे। हल्दी सबसे ज़्यादा खेती की जाती है राज्य में।
नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में किस फूल की खेती की जाती है? तो फूल की बात आती है तो आप कहेंगे ग्लैडियोल्स, ये जो है फूल, इसकी खेती की जाती है। सिंचाई विभाग का मुख्यालय कहाँ बनाया गया है? बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट। और पंचकुला, मोस्टली हमारे जो मुख्यालय हैं वो पंचकुला में ही मिलेंगे। भैंसों की संख्या, तो हरियाणा के अंदर भैंसों की संख्या ये पुरानी हो सकती है, अभी जो है दोबारा से जनगणना हुई है तो उसके अंदर आपकी अलग आ सकती है। अगर इनमें से ऑप्शन आपके पास में दिया हुआ है तो आपका आंसर जो बन जाएगा वो बन जाएगा उनसठ पॉइंट तीन तीन लाख। नेक्स्ट है, हरियाणा की किस नस्ल की भैंस सारे भारत में प्रसिद्ध है? ये सभी को पता है कि मुर्रा नस्ल की भैंस पूरे भारत में प्रसिद्ध है। हरियाणा में निम्न में से किस स्थान पर पालतू पशु चिकित्सा केंद्र प्रशिक्षण चिकित्सालय की स्थापना की गई है? ये भी लगभग जो है बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, तो सबको पता ही होगा कि ये हमारा हिसार के अंदर है। नेक्स्ट है, मुर्रा भैंसों को हरियाणा का कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार पूछा जाता है। तो हरियाणा का कहा जाता है क्या? काला सोना। तो काला सोना कहा जाता है ये हरियाणा का मुर्रा भैंसों को। तो ये थे कुछ प्रश्न कृषि, पशुपालन एवं सिंचाई से संबंधित। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और comment करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।